हेलो फ्रेंड्स मेरे नाम है विकार शर्मा और स्वागत आपका अपने चैनल जिसका नाम है One for All तो फ्रेंड्स अगर आप अपने मुबाइल नंबर पे तरह तरह की प्रोमोशनल कॉल्स और तरह के प्रोमोशनल मेसेजिस से परिशान हैं तो ऐसे में आप उन सभी मेसेजिस और कॉल्स को ब्लॉक कर सकते हैं दोस्तों उन मेसेजिस और कॉल्स को ब्लॉक करने के कई तरीके हैं एक तरीका तो यह है कि आप अपने फॉन के अंदर उन सभी नंबर को और मेसेजिस को ब्लॉक कर दे लेकिन उसमें यह होता है दोस्तों क अगर आप एक number या एक sender का number जो है block करते हैं तो वही companies आपको जो है दूसरे number से फिर call करने लगती हैं तो ये जो तरीका है ये पूरी तरह से effective नहीं है इसके लिए सबसे best तरीका है आप अपने number पे D&D activate कर सकते हैं D&D यानि की do not disturb दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने mobile number पे D&D activate कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिना कोई time गवाय इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो channel को subscribe करिए और bell icon को press करिए तो दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप किस तरह से एटल के mobile number में D&D activate कर सकते हैं तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है उसके लिए आपके पास my atl app का होना जरूरी है जिसे अभी हम atl thanks app के नाम से जानते हैं तो आप उस app को जो है download करके उसमें login कर लीजिए play store से मैंने उस app को पहले सही download किया हुआ है इसलिए उसे हम सीधा यहां से open up कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों यहां से app जो है open up हो गई है अब आपको जो है यहां पर more पे click करना है more पे click करने बाद दोस्तों आपको यहां पे जो option दिखाय दे रहा है help and support का इस पे आपको click करना है उसके बाद दोस्तों आपको इसे scroll up करना है और यहां पे जो आपको option मिल रहा है browse help topics यहां पर आपको click करना है जैसे आप इस पे click करेंगे दोस्तों एक नया page आपके सामने open up हो जाएगा और यहां पर आपको second number पर एक option देखने को मिल रहा है जो की है service activation by deactivation यहां पर आपको click करना है यह देखिए दोस्तों यहां से आप अलग लगते रहे कि services को activate और deactivate कर सकते हैं यहां से आपको एक option दिखाया दे रहा है I want to subscribe या फिर unsubscribe for D&D इस पर आपको click करना है यह देखिए यहां पर क्या बता रहा है subscribe या फिर unsubscribe for D&D service click here you will receive options for kind of communication you would like to receive choose the desired one to activate by deactivate D&D यानि कि आपको click here यहां पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको options मिल जाएंगे आप किस तरह की services को जो है activate रखना चाते हैं और किस तरह की services को deactivate रखना चाते हैं तो चलिए दोस्तों यहां पर एक निया page open up हो गया है यहां पर आपको दो option मिल रहे हैं पहला है blog all और दू जिवाय आपके transactional messages को चोड़ के और आपके transactional जितनी भी calls होंगी उनको चोड़ करके तो दोस्तों यहाँ पर हम जो है block all पे क्लिक करेंगे और इस पे क्लिक करने बाद आप देखेंगे कि cross का यहाँ पे symbol लग गया है और उसके बाद हम इसे जो है scroll down कर लेंगे scroll down करने के पाद देखें दोस्तों यहाँ पर सभी services जो है select हो गई है और यहाँ से हमें submit पे क्लिक करना है तो यह देखिए दोस्तों यहाँ से हमारी dnt service जो है successful activate हो गई है यहाँ से हम scroll down करेंगे दोस्तों Scroll down करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक option हमें मिल रहा है कि हम back जा करके और अपनी preferences को फिर से set कर सकते हैं यानि कि अगर हमें कोई particular type की services चाहिए या promotional message चाहिए call चाहिए तो हम यहाँ से select कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरिके से हम जो है अपने phone number पर D&D activate कर सकते हैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्स्राइब करिए और अगर आपका कोई डाउट या question है तो प्लीज comment box में comment करके जरूर बताए इसके लाव अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके किसी फ्रेंड्स या रिलेटिवस के लिए beneficial होगा तो प्लीज उनके साथ share करिए thank you so much